अब इस क्वेश्चन को देखिए, 2020 में यूपी बोर्ड में पूछा गया है। कब? 2020 में यूपी बोर्ड का क्वेश्चन है। ध्यान से देखो, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। जो प्रीवियस लेक्चर में आपने क्वेश्चन देखा था ना, वो सीबीएसई बोर्ड का था, लेकिन ये यूपी बोर्ड का है। ध्यान दीजिएगा, उसमें और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। उसमें था पी के किस मान के लिए, इसमें है पी के किस मान के लिए ये समीकरण, ये समीकरण के हल अद्वितीय होंगे। वहां क्या था, पी के या के के किस मान के लिए इस समीकरण का हल नहीं होगा। वहां नहीं होगा का कंडीशन लगा था, यहां अद्वितीय हल का कंडीशन आपको लगाना है। अब अद्वितीय हल का कंडीशन क्या होता है ये जानना आपको बहुत जरूरी है। ए वन ए टू ये सब लिख लेंगे, लेकिन अद्वितीय हल होने का कंडीशन है A one by A two not equal to B one by B two, ये होगा, यही होता है ना। प्रीवियस, प्रीवियस चौथे लेक्चर में आपने बहुत अच्छे से इसको पढ़ा था, तो इसको आपको देख लेना चाहिए, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, इसको पहले सॉल्व करते हैं। क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, पर थोड़ा सा लॉजिक है, इसलिए इस क्वेश्चन को मैंने क्या किया, मुझे लगा कि बता देना चाहिए। चलो आओ देखते हैं। इसके लिए भी A one by A two not equal to B one by B two का कंडीशन है। एक काम करते हैं, A one by A two और B one by B two की वैल्यू रख देते हैं। ए वन की वैल्यू क्या है, फोर है, फोर है। ए टू की वैल्यू क्या है, टू है, not equal to B one by B two, B one की वैल्यू क्या है, पी है, और बी टू की वैल्यू क्या है, टू है। ध्यान से देखना क्या हो रहा है, not equal होना चाहिए, लेकिन ऐसे अगर हम इक्वल कर दें तो पी इक्वल टू फोर होगा। भाई अगर हम इक्वल कर दें तो डिनोमिनेटर कैंसिल होगा, पी इक्वल टू फोर होगा। इसका मतलब तुरंत आप दिमाग में लगाए रखिए कि अगर हम पी की वैल्यू फोर रखते हैं तो ये दोनों समीकरण क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। क्या, यदि पी का मान चार यानी कि पी इक्वल टू फोर रखने पर, रखने पर A one by A two और B one by B two का मान बराबर होगा, है ना, जबकि बराबर नहीं होना चाहिए। अतः क्या बोलोगे, स्पष्ट है, स्पष्ट है कि p equal to four को छोड़कर, को छोड़कर सभी मानों के लिए, सभी मानों के लिए छोड़कर p के सभी मानों, p के सभी मानों के लिए अद्वितीय हल होगा, अद्वितीय हल होगा। समझ में आ गया?
P के सभी मानों के लिए अद्वितीय हल होगा। बस क्या नहीं रख सकते आप, p इक्वल टू फोर नहीं रख सकते। इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ी, कुछ और लिखने का नहीं, ये लॉजिक का कॉन्सेप्ट का मामला था। क्या था? ये कॉन्सेप्ट का मामला है। कह रहे हैं, फिर से सुन लो इस क्वेश्चन को, कह रहे हैं कि p के किस मान के लिए इन दोनों समीकरण का हल अद्वितीय होगा। अद्वितीय हल का कंडीशन हमने आपको बताया कि a one by A two not equal to b one by B two, मतलब a one by A two और b one by B two बराबर ना हो, बाकी कुछ भी हो। हमने क्या किया, a one by A two not equal to b one by B two, a one by A two अगर हम निकालते तो सिर्फ क्या मिलता, फोर वन जा, फोर टू जा, टू टू जा फोर, यानी दो मिल जाता। मतलब क्या मिलता, यहां देखो लिख देता हूं मैं कि A one by A two का वैल्यू क्या आ जाता, दो आता। B one by B two, B one by B two, अब ध्यान से देखो B one by B two की वैल्यू, बी वन की वैल्यू पी है और बी टू की वैल्यू क्या है, टू है। ऐसा यहां क्या हो जाए, यहां कुछ भी रख दो, वन रख दो चलेगा, टू रख दो चलेगा, थ्री रख दो चलेगा, लेकिन अगर आप फोर रख देते हैं तो फोर बाई टू यानी कि टू हो जाएगा और तब ये A one by A two के बराबर हो जाएगा। सही है ना? इसका मतलब फोर नहीं रख सकते, बाकी कुछ भी रख सकते हो, five six seven eight nine ten eleven twelve कुछ भी रखो, बट क्या नहीं रख सकते, फोर। इसीलिए यहां लिखा है कि अतः स्पष्ट है कि p इक्वल टू फोर को छोड़कर p के सभी मानों के लिए अद्वितीय हल होगा, या, अ, p इक्वल टू फोर के अतिरिक्त सभी मानों के लिए एक अद्वितीय हल होगा। समझ में आ गया कॉन्सेप्ट? कॉन्सेप्ट जब तक क्लियर नहीं करोगे चैलेंजेस आएंगे। तो कॉन्सेप्ट को समझने के लिए प्रीवियस लेक्चर्स आपको देखने पड़ेंगे, प्रीवियस पांच लेक्चर आपको देखना चाहिए।